नमस्कार, मैं विपुल सिंह आप सभी का हमारे YouTube channel BHU study capital पर एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, BHU फॉर्म और CUCET को लेकर के एक Breaking News, लेटेस्ट Update आप सभी के लिए आ रही है। यानी CUCET को लेकर के जो कमेटी बनाई गई थी, सात सदस्यीय कमेटी, वो कमेटी अब तैयार है CUCET को अप्लाई कराने के लिए। लेकिन अब पूरा मामला सरकार पर टिका हुआ है, यानी सरकार की ओर बढ़ता हुआ ये मामला दिख रहा है। आज की एक खबर में एक छपा हुआ है, पूरी खबर क्या है मैं आपको पढ़ करके सुनाता हूँ, उसके बाद इस पर डिटेल एनालिसिस देता हूँ कि किस कोर्स के लिए संभावनाएं हैं, किस कोर्स के लिए कितनी संभावना है, BHU फॉर्म आने की कब संभावना है, इन सारी चीज़ों को लेकर के इस वीडियो में डिस्कशन करूंगा। लेकिन इस वीडियो की शुरुआत करूं, उस खबर को पढ़ना शुरू करूं, उससे पहले जो हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें BHU से रिलेटेड लगातार Update के लिए। यानी अगर आप BHU के स्टूडेंट हैं, BHU से रिलेटेड जानकारी आपको चाहिए तो BHU Study Capital के साथ बने रहिए। यहाँ पर आपको BHU से रिलेटेड पल पल की खबर आप तक पहुंचाई जाएगी, इसलिए BHU Study Capital को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें। आइए मैं पढ़ना शुरू करता हूं कि खबर में, पूरी खबर में लिखा क्या गया है। तो दोस्तों, जैसा कि आपकी स्क्रीन पर सबसे पहले जो हेडिंग शो कर रही है वो मैं आपको पढ़ करके सुनाता हूं। BHU में नए सत्र से नेशनल टेस्टिंग एजेंसी कर सकती है दाखिला। पूरी खबर क्या है, हो सकता है इस पेपर कटिंग वाले विजुअल में आपको स्पष्ट नहीं दिख रहा होगा, इसलिए मैं इसी विजुअल को दूसरे फॉर्मेट में आपको दिखाता हूं जिसमें आपको पूरी न्यूज क्लियर दिखे। अब मैं आपको पढ़ करके सुनाता हूं। BHU नए सत्र से ही नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के माध्यम से प्रवेश की तैयारी, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के लिए कमेटी गठित। नए सत्र 2021-22 से काशी हिंदू विश्वविद्यालय और उसके सभी संबंधित कॉलेजों में स्नातक की प्रवेश परीक्षा नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा कराने की तैयारी है। यानी सबसे पहले क्लियर कर दूं, ये जो CUCET को लेकर के कवायदें चल रही हैं, ये सिर्फ यूजी कोर्सेज के लिए, ये इसमें पीजी कोर्स इस दायरे में नहीं है। यानी अगर आप BHU के एमए एमएससी की तैयारी कर रहे हैं तो निश्चिंत होकर के BHU के सिलेबस को फॉलो करते हुए तैयारी कीजिए। BHU के पीजी कोर्सेज के लिए, एमए के लिए BHU Study Capital का कोर्स 15 अप्रैल से शुरू होने जा रहा है। आपकी स्क्रीन पर जो व्हाट्सएप नंबर शो कर रहा है उस पर अपना मैसेज करके बता दीजिए कि आप एमए के किस कोर्स की तैयारी कर रहे हैं। आपको प्रॉपर तैयारी, proper guidance BHU study capital के माध्यम से मिलेगा। इसलिए दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके पीजी कोर्सेज वाले, एमए की तैयारी करने वाले जरूर मैसेज करके बता दें किस कोर्स की आपको तैयारी करनी है। अब मैं आगे की खबर पढ़ता हूँ और बताता हूँ यूजी कोर्सेज वालों को क्या करना होगा, तैयारी कैसे करना होगा। नए सत्र 2021-22 से काशी हिंदू विश्वविद्यालय और उसके सभी संबंधित कॉलेजों में स्नातक की प्रवेश परीक्षा नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा कराने की तैयारी है। केंद्रीय मंत्रालय के निर्देश पर एनटीए को यह जिम्मेदारी दी गई है कि देश भर के सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों में स्नातक की एक समान परीक्षा आयोजित कराए। इसके लिए इसके बाद BHU की ओर से करीब एक माह पहले ही पाठ्यक्रमों और सीटों की संख्या का विवरण यूजीसी को भेज दिया गया है। संभव है कि संगीत व दृश्य कला समेत कुछ रचनात्मक कोर्स इस परिधि से बाहर रखे जाएं, यानी कुछ जो स्पेशल कोर्सेज हैं वो इस परिधि से बाहर रखे, रखे जाएंगे। जो नॉर्मल कोर्सेज है, बीए है, बीएससी है, वो इसके दायरे में जरूर आ सकते हैं। उसके बाद विश्वविद्यालय के एक अधिकारी के अनुसार करीब डेढ़ माह पहले ही सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों की एक बैठक बुलाई गई थी, जिसमें सभी कोर्सों के नियम व शर्तों से संबंधित जानकारी प्रदान की गई थी। वहीं यूजीसी ने इस कॉमन एंट्रेंस टेस्ट कराने के प्रारूप को तैयार करने वाली कमेटी का सभी विवरण सौंप दिया है। जल्द ही इस सत्र पर सत्र से यह व्यवस्था लागू करने की घोषणा केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा की जा सकती है। अब मैं आपको आगे की थोड़ी और डिटेल खबर पढ़ के बताता हूँ।
पंद्रह बीस दिन में कमेटी सौंपेगी रिपोर्ट। यूजी के लिए नीट की तर्ज पर कॉमन एप्टीट्यूड एग्जाम के लिए एक सात सदस्यीय कमेटी गठित की गई थी, जिसमें BHU के पूर्व कुलपति राकेश भटनागर और पूर्व चीफ प्रॉक्टर राठौर को सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया था। इस कमेटी को BHU समेत पूरे भारत के केंद्रीय विश्वविद्यालयों में प्रवेश परीक्षा के लिए एक पैटर्न तय करने की जिम्मेदारी की दी गई थी। इसकी कई बैठकें जो हुई उसमें इसी सत्र से ही व्यवस्था लागू करने की बात हुई है। हालांकि अभी तक कमेटी की ओर से मंत्रालय या यूजीसी को इसके लिए कोई सिफारिश नहीं की गई है, मगर कमेटी में इस सत्र से ही लागू करने पर आम सहमति बन गई है। मिली जानकारी के अनुसार 15 से 20 दिन के अंदर कमेटी अपनी सिफारिश सरकार को सौंप देगी। तो दोस्तों, इस खबर का पूरा मतलब क्या है अब मैं आपको पढ़ एकदम आराम से डिटेल में समझाता हूं। सबसे पहले तो अभी तक जो BHU के फॉर्म को लेकर के कवायद लगाई जा रही थी उसमें थोड़ी और देरी संभव है, यानी BHU का फॉर्म अभी थोड़ा और देर में आएगा यूजी कोर्स के लिए। पीजी कोर्स के लिए अभी भी संभावना है, हो सकता है फॉर्म पहले ही दे दे और यूजी कोर्स का उसके बाद में दे। दूसरा, CUCET को लेकर के जो कवायद लगाई जा रही है उसमें आपको इस न्यूज के माध्यम से क्लियर बताया जा रहा है कि जो कमेटी तैयार की गई थी, सात सदस्यीय कमेटी, वो तैयार है CUCET को लागू करने के लिए, लेकिन अभी भी CUCET पर अटकलें कहाँ फंसी हुई हैं कि कमेटी अपना जो रिपोर्ट है, जो अपना ये सिफारिश है, वो सरकार को सौंपेगी और सरकार को देखना होगा कि इस बार वो शिक्षा मंत्रालय इस बार लागू करता है कि नहीं करता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मुद्दे होंगे, सरकार का चुनावी रणनीति भी होती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसको सोच करके सरकार डिसीजन लेगी। इसलिए CUCET को लेकर के पूरी तरह से कंफर्मेशन अभी नहीं कहा जा सकता, लेकिन हाँ कमेटी तैयार है तो ये समझिए कि पूरी तरह से जो फॉर्मेट है वो तैयार हो चुका है, पूरा प्रारूप तैयार हो चुका है कैसे कराना है, यानी कोई भी अगर इस ये एग्जाम है उसको कराने में समस्या अब नहीं आने वाली है, यानी CUCET कराने में कोई दिक्कत आएगी इसको लेकर के जो कवायद लगाई जा रही थी इससे बिल्कुल अब दूर हो चुका है CUCET, और CUCET कराने के लिए कमेटी पूरी तरह तैयार है, यानी पूरा फॉर्मेट तैयार है। सिर्फ शिक्षा मंत्रालय पर, सरकार पर ये चीज़ें टिकी हुई हैं और इसको लेकर के हमें इंतजार करना होगा कि सरकार का क्या डिसीजन आता है, क्योंकि सरकार का जो डिसीजन होगा वो कई चीज़ों को देखते हुए होता है। लेकिन कमेटी ने इस बार के लिए ही तैयार है कि इस सत्र से इसे लागू किया जाए। अब ये जो सिफारिश है वो लगभग बताया जा रहा है कि पंद्रह दिन के अंदर सरकार तक ये सिफारिश पहुंच जाएगी और उसके बाद सरकार का डिसीजन आएगा। यानी आपको लगभग, मुझे लगता है लगभग बीस दिन का समय लग सकता है BHU के यूजी कोर्स का फॉर्म रिलीज होने में। अगर बहुत जल्दी ही होता है कोई चीज़, फिर भी लगभग बीस दिन से पहले BHU का फॉर्म नहीं रिलीज होगा। आप सभी लगातार BHU Study Capital के साथ बने रहिए। जो भी Update होगी आपको हमारे इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। जो भी खबर आएगी आपके एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड, BHU फॉर्म, CUCET से रिलेटेड आपको तुरंत यहाँ पर पहुँचाया जाएगा। और रही बात एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी की, तो चाहे वो BHU के थ्रू एंट्रेंस हो BHU का, या फिर CUCET के थ्रू बीए की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, बीएससी की तैयारी कर रहे हैं, दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके हमारे कोर्स में जुड़ जाइए। BHU Study Capital आपको उसी प्रकार से तैयारी कराएगा, क्योंकि BHU Study Capital का जो कोर्स होगा वो अभी तक BHU के पैटर्न पर चल रहा है, लेकिन जैसे ही CUCET का पैटर्न आएगा, जो भी पैटर्न में बदलाव होगा उस पैटर्न को फॉलो करते हुए BHU Study Capital आपकी तैयारी कराएगा।
इसलिए नए पैटर्न की तैयारी करने के लिए, BHU की तैयारी करने के लिए BHU Study Capital के साथ दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर जुड़ जाइए। फिलहाल ये वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर जरूर कर दीजिए। और BHU Study Capital पर हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट करने वाले सभी छात्र इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें। बहुत सारी शुभकामनाएं आप सभी को एंट्रेंस एग्जाम की जो भी तैयारी कर रहे हैं। और फिलहाल ये वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।